Hello friends, welcome to Satya Study Group. आज हम लोग बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा जो आईटीआई की फॉर्म आई हुई है, इसके बारे में डिटेल एनालिसिस करेंगे कि इसको कैसे भरेंगे, इसके डेट के बारे में जानेंगे कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डेट है, किस तरह से इस फॉर्म को भरा जाएगा, इसके बारे में हम लोग देखेंगे और समझेंगे। तो इसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये फॉर्म सरकारी औद्योगिक परीक्षण संस्थान आईटीआई के प्रवेश हेतु भरी जाती है। कोई भी अगर स्टूडेंट अगर आईटीआई करना चाहता है और सरकारी संस्थानों से करना चाहता है तो वो इस फॉर्म को भरता है और इसका प्रवेश परीक्षा देता है। अगर क्वालिफाई अगर होंगे आप तभी आप आईटीआई में एडमिशन करा पाएंगे। ये तो पहली बात है। इसका ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित होता है, मतलब पहले ऑफलाइन आवेदन भरा जाता था लेकिन अब ऑनलाइन आवेदन इसका भरा जाता है। ये प्रवेश परीक्षा 24 तारीख पांचवा महीना 2020, मतलब 24 मई को इसकी परीक्षा डेट भी दे दिया है, मतलब कंफर्म है कि 24 तारीख को इसकी परीक्षा ले ली जाएगी। अगर कोई फेरबदल होता है तो इसकी जानकारी आपको इसकी official website B C E C E B board Bihar dot government dot in पर आप जाके पता कर सकते हैं। डेली आप विजिट कर सकते हैं इसको। ऑनलाइन आवेदन हेतु अभ्यर्थी परिषद के उक्त वेबसाइट, जो कि ये वेबसाइट है, यहाँ पे जाकर online application portal I T I C A T 2020 पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद अप्लाई ऑनलाइन बटन पर क्लिक करना है। फिर उसमें पहला जो स्टेप है वो रजिस्ट्रेशन का है। रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए ईमेल आईडी और मोबाइल का मोबाइल नंबर, एक आपके पास अपना एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, इसका इस्तेमाल करना है। इसमें जो भी आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी इस्तेमाल करेंगे उसी पर रजिस्ट्रेशन से संबंधित कुछ सूचनाएं दी जाएगी। उसमें एक मैसेज आपको आएगा, उस मैसेज में एक्टिवेशन कोड होगा। इसी एक्टिवेशन कोड के द्वारा आप इस्तेमाल करके अपने अकाउंट को एक्टिव करेंगे। आपको एक्टिवेट your account button पर क्लिक करना है और ईमेल आईडी से जो एक्टिवेशन कोड आपको मिलेगा उसको उसमें सबमिट करना है और सबमिट करके क्लिक कर देना है। अकाउंट जो एक्टिवेट होगा उसके बाद अभ्यर्थी साइन इन बटन पर क्लिक करके ईमेल और पासवर्ड डालकर साइन इन कर सकते हो। उसमें जो आपका ईमेल आईडी होगा वही आपका यूजर नेम होगा और पासवर्ड आपको क्रिएट करने के लिए पहले ही दिया जाएगा, आप उस पर पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी आपका यूजर नेम हो जाएगा और पासवर्ड, और साइन इन कर सकते हैं। तो आपका ये रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस खत्म हो जाएगा। ठीक है। स्टेप टू, पर्सनल इंफॉर्मेशन आपकी भरी जाएगी। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन भरना है। पर्सनल इंफॉर्मेशन भरने के लिए अपने अकाउंट को साइन इन करें। साइन इन करने के बाद उसमें पर्सनल इंफॉर्मेशन से संबंधित जो भी रिक्वायर्ड एंट्री है, जो भी पर्सनल इंफॉर्मेशन में अपना एड्रेस हो गया, अपना education qualification, date of birth, जो भी मांगेगा उसको आप भरें, बढ़िया से भर ले और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक करके सबमिट कर दे उसको। फिर थर्ड स्टेप है आपका अपलोड फोटोग्राफ और सिग्नेचर। सिग्नेचर और फोटोग्राफ अपलोड करना है। तो ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको ठीक से समझिए आप। पहला क्या करना है, उच्च कॉन्ट्रास्ट का रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो आपको डालनी है।
और आप हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपका सिग्नेचर स्कैन होना चाहिए। तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में पहले सिग्नेचर आप स्कैन कर लें, फिर एक फोटो, रंगीन फोटो होनी चाहिए और ये अपलोड करना है। फोटो के लिए एक और बात इंपॉर्टेंट है कि फोटो प्लेस कार्ड के साथ, मतलब जिस पर आवेदक का नाम तथा फोटो खिंचवाने की तिथि दोनों अंकित हो, ऐसा फोटो ही चाहिए। ये नहीं कि कोई फोटो आप डाल दें, उस फोटो पर आपका प्लेस कार्ड होना चाहिए, मतलब आ-, आपका नाम होना चाहिए और किस तारीख को वो फोटो खींची गई है, ये दोनों उस पर अंकित होना चाहिए। ये सब क्राइटेरिया पूरा करना, अगर नहीं करेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। फिर ये दोनों अपलोड कर लें और अपलोड करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक करके अपना फोटो और सिग्नेचर सबमिट कर सकते हैं। फोर्थ स्टेप एजुकेशनल इंफॉर्मेशन आपका है। एजुकेशनल इंफॉर्मेशन कौन-कौन से, क्या-क्या आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको भरना है, इसको ठीक से आप भर लें उसमें। उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू इस पर क्लिक कर लें। फिर फिफ्थ स्टेप जो है वो है प्रीव्यू योर एप्लीकेशन है। आप अपने एप्लीकेशन को प्रीव्यू कर सकते हैं, मतलब पूरी तरह से एक बार फिर से मिला लें, जो भी आपने स्टेप भरे हैं उन सभी को एक बार फिर से मिला लें कि आपका फोटो सही है कि नहीं है, सिग्नेचर सही है कि नहीं है। उसके बाद अपना जितना भी डाटा है, जो भी एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन है उसको चेक कर लें, ठीक है। और इसको अच्छी तरह से जांच लेने के बाद स्टेप टू, स्टेप थ्री, स्टेप फोर को बढ़िया से जांच लें। अगर कोई गलती पाई गई हो तो बैक टू एडिट बटन पर क्लिक करके अपने इन्फॉर्मेशन को सुधार लें। सुधारने के बाद सबमिट एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लें तथा पुनः दिए गए सूचना को अपडेट कर सकते हैं आप। भरे गए आवेदन पत्र को प्रीव्यू के सारी सूचनाएं सही हैं तो डिक्लेरेशन एक आएगा, उसको देकर कंफर्म एंड सबमिट बटन पर क्लिक करके अपना परीक्षा शुल्क जमा करना होगा। तो ये सभी पांचों स्टेप फॉलो करने के बाद, प्रीव्यू भी करने के बाद ही अपना पेमेंट करें। अगर प्रीव्यू, जब आप प्रीव्यू कर रहे हैं, अगर कोई गलती है तो उसको सुधार लें, सुधारने के बाद ही अपना पेमेंट करें। अगर आपने पेमेंट कर लिया एक बार तो आपकी कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म में कोई सुधार नहीं हो सकता है। तो सही से इसको चेक कर लें, फिर पेमेंट बटन पे जाएं, पेमेंट, अ, क्लिक करें, उसको प्रीव्यू देखने के बाद सबमिट करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट बटन पर क्लिक करना आपको, ठीक है। परीक्षा शुल्क एक बार आपने जमा कर दिया तो इसको लौटाया नहीं जाएगा, तो ये आप ध्यान पे रखें कि परीक्षा शुल्क आपको नहीं लौटाई जाएगी। परीक्षा शुल्क, शुल्क जमा करने की निम्नलिखित दो प्रक्रियाएं हैं। दो तरह से आप परीक्षा शुल्क जमा कर सकते हैं। एग्जामिनेशन फी दो तरह से आप जमा कर सकते हैं। पहला, बैंक चालान के माध्यम से आप इसको, अ, जमा कर सकते हैं, या दूसरा आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं बैंक चालान के माध्यम से कैसे जमा करते हैं, ठीक है। तो इसमें जब आप पेमेंट मोड में जाएंगे तो ऑफलाइन या एनईएफटी चालान ऑप्शन होगा।
ऑफलाइन और एनईएफटी चलान ऑप्शन होगा, इसको सिलेक्ट करें। फिर उसमें चलान डाउनलोड करने का ऑप्शन होगा, उसको डाउनलोड करके प्रिंट कर लें। प्रिंट करने के बाद किसी भी बैंक में, सबसे पहले ये देखिए, किसी भी बैंक में निर्धारित जो तिथि है, अंतिम जो डेट है, उसमें जाके आप एनईएफटी के माध्यम से भुगतान कर लें। इस प्रक्रिया को अपडेट होने में एक घंटा लगेगा। आपने जमा किया बैंक में, उसके एक घंटा के बाद बीसीईसीबी बोर्ड उसको अपडेट कर देगी। अगर अपडेट कर देती है एक घंटे के अंदर तो आप आगे का प्रोसेस प्रोसेस पूरा कर सकते हैं। नहीं तो पेमेंट अपडेट अगर आपका नहीं होता है तो 24 घंटे का इंतजार कर लें। अगर तब भी पेमेंट नहीं हो पाता है तो निर्धारित तिथि से पहले, जो भी अंतिम डेट है उससे पहले परिषद कार्यालय मतलब बीसीईसी बोर्ड में जाएं और वहां जाकर आप संपर्क करें। जब आप चालान के माध्यम से परीक्षा शुल्क जमा करते हैं तो उसमें अतिरिक्त राशि प्रोसेसिंग चार्ज भी लगेगा, उसका भुगतान भी अभ्यर्थी को करना पड़ेगा। तो सिर्फ यहाँ पे जो भी मैं आपको बताऊंगा, अभी आगे आने वाले स्टेप में बताऊंगा कितना रुपया इसका इस फॉर्म का लगेगा। तो इस फॉर्म में जो भी रुपया लगेगा उससे कुछ एक्स्ट्रा रुपीज भी चार्ज की जाएगी प्रोसेसिंग चार्ज के रूप में, तो ये भी आपको भुगतान करना, करना पड़ेगा। ये आपके एग्जामिनेशन फी में इंक्लूडेड नहीं है। ऑनलाइन पेमेंट के माध्यम को देख लेते हैं हम लोग। अगर अभ्यर्थी परीक्षा शुल्क का भुगतान ऑनलाइन करना चाहता है, इसका मतलब क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हो, डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से, इन तीनों माध्यम से अगर आप पेमेंट करना चाहते हो तो पेमेंट मोड में सेलेक्ट करेंगे, उसमें ऑनलाइन ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग का माध्यम से इसको कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क जमा करने में जो प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा, इसमें भी कुछ ना कुछ प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा, उसका भुगतान भी अभ्यर्थी को ही करना पड़ेगा। तो जो जनरल कैंडिडेट हैं उनका सात सौ पचास रुपया लगेगा इस फॉर्म को भरने के लिए, और प्रोसेसिंग फी इसके ऊपर प्लस करके लगेगा। मतलब ये सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, प्रोसेसिंग फी, प्रोसेसिंग फीस अलग होगा। फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सौ रुपये लगेंगे और विकलांग कैंडिडेट के लिए चार सौ तीस रुपये लगेंगे। तो ये फी स्ट्रक्चर होगा, एक बार इसको देख ले, उसी के बाद भरें और एक बार फॉर्म को प्रीव्यू बढ़िया से कर ले। अगर पेमेंट कर दिया आपने तो ये पैसे आपको रिटर्न नहीं होने वाले हैं। स्टेप सेवन, अब आपने पेमेंट कर दिया, उसके बाद क्या करना है, तो आप उसके बाद download part A and part B, तो दो आपको पेज आएगा, एक पार्ट ए होगा एक पार्ट बी होगा। इन दोनों पार्ट ए और पार्ट बी को डाउनलोड करके सुरक्षित रख लेना है, क्योंकि काउंसलिंग के समय में आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी, मतलब जो भी आप एप्लीकेशन भरे हैं उसका हार्ड कॉपी पार्ट ए और पार्ट बी डाउनलोड करना है आपको, उसका प्रिंट निकाल लेना है और अपने पास सुरक्षित रखना है। इसको भेजना नहीं है, मतलब इसको कहीं भेजना नहीं है, इसको अपने पास सुरक्षित रखना है। भरी गई सारी प्रविष्टियां एवं पार्षद द्वारा उपलब्ध कराया गया रजिस्ट्रेशन नंबर होगा इसमें। पार्ट ए और पार्ट बी में क्या होगा, तो जो भी आपने भरी है एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो भी आपने भरा है, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस वगैरह जो भी भरा है, वो पार्ट ए या पार्ट बी में दोनों में होगा। इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर भी आपका होगा। इसका उपयोग काउंसलिंग के समय या भविष्य में आपके द्वारा किया जा सकता है, मतलब कि बाद में एडमिशन के समय में भी अगर मांगेगा तो आपको इसको दिखाना पड़ेगा। जो भी आपने hard copy part A part B download किया है, पार्षद कार्यालय में भेजने की आवश्यकता नहीं है। साफ साफ लिखा है, पार्षद कार्यालय में भेजने की आवश्यकता नहीं है, इसको अपने पास ही सुरक्षित रख लें। काउंसलिंग के समय पार्षद को उपलब्ध करवाना अनिवार्य है, तो काउंसलिंग जब आपका होगा उस समय आपको यह उपलब्ध करवाना है, इसलिए अभ्यर्थी इसको सुरक्षित रख ले। अंतिम रूप से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म में परिवर्तन या संशोधन का प्रावधान नहीं है, तो इसीलिए आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने से पहले बढ़िया से उसको देख लें कि सही है कि नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिशन के बाद इसे न तो विड्रॉ किया जा सकता है और न ही जमा कर किए गए परीक्षा शुल्क को लौटाने का अनुरोध ही स्वीकार किया जाएगा। तो इसमें दोनों में से कोई ऑप्शन आपके पास नहीं है, नहीं आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म विड्रॉ कर सकते हैं, न अपना परीक्षा शुल्क लौटाने का अनुरोध कर सकते हैं। अंतिम तिथि का इंतजार नहीं करना आपको, क्योंकि उस समय हो सकता है कि सर्वर बिजी हो, तो आप इसको जल्दी से जल्दी भर लें। आवेदन पत्र भरने में कोई सूचना, फोटो, हस्ताक्षर अपलोड करने में गलती हुई है तो उसके सुधार हेतु भी एडिट करने का मौका दिया जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है कि आवेदन पत्र में आ, कोई सूचना, जैसे कि फोटो आपने ठीक से भरा नहीं भरा है, मतलब डाला नहीं डाला, हस्ताक्षर ठीक से हुआ नहीं है, या फिर कोई सूचना अगर गलत हो गई है तो उसको एडिट करने का आपको मौका दिया जाएगा। उनतीस चार दो हज़ार बीस से दो पाँच दो हज़ार बीस के बीच में आप इसमें सुधार कर सकते हैं, एक आपको मौका दिया जा रहा है। अगर आपने निर्धारित तिथि के अंदर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा है या एप्लीकेशन शुल्क जो भी प्रोसेसिंग जो भी फी है, एग्जामिनेशन फी अगर आपने जमा नहीं किया है तो आपको ये मौका नहीं दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कुछ ये तिथियों को देख लेते हैं कि स्टार्टिंग डेट कब है। तो स्टार्टिंग डेट 24/3/2020 से इसका फॉर्म स्टार्ट है, मतलब आज के डेट से ये फॉर्म स्टार्ट हो गया भरना। क्लोजिंग डेट इसका 26 तारीख चौथा महीना 2020 से 20 को, 26 तारीख चौथा महीना 2020 को ग्यारह बज के उनसठ पी एम, मतलब रात के 11 बजे, मतलब लगभग लगभग 12 बजे से पहले तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये है क्लोजिंग डेट 26 तारीख को, तो आप इसका इंतजार ना करें, आज से ही फॉर्म भरना स्टार्ट कर दें। पेमेंट थ्रू चलान, आपको चलान के थ्रू पेमेंट अगर करना है तो 27 तारीख चौथा महीना 2020 तक आप पेमेंट कर सकते हैं, मतलब 27 अप्रैल तक आप इसका पेमेंट कर सकते हैं अगर चलान के थ्रू करेंगे तो। लेकिन अगर नेट बैंकिंग थ्रू के थ्रू करना है तो आपको 28 तारीख तक, आपको 28 अप्रैल तक आपको मौका दिया जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन अगर ऑनलाइन एडिटिंग करना है एप्लीकेशन में कि आपका एप्लीकेशन, अभी मैंने बताया जैसे कि कोई अगर चीज़ गलत हो गया आपसे तो उसको एडिट करना है तो 29 तारीख चौथा महीना 2020 से लेकर दो तारीख पांचवा महीना 2020 तक आपको मौका दिया जाएगा। एडमिट कार्ड आपकी इशू ग्यारह पाँच दो हज़ार बीस को इशू कर देगा, ये परिषद से इशू हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, आप इस तारीख को डाउनलोड कर लें। और एग्जामिनेशन का जो डेट है वो 24 तारीख पांचवा महीना 2020 है। तो आज ही आप 24 तारीख पांचवा महीना 2020 को अपने कैलेंडर में टिक मार्क कर ले कि इस तारीख को एग्जाम है, और आज से एक नियमित शेड्यूल बनाकर आप एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और इस फॉर्म को भरने की जो न्यूनतम उम्र है वो है 14 वर्ष, लेकिन मैकेनिकल मोटर व्हीकल और मैकेनिकल ट्रैक्टर ये दो जो ट्रेड हैं इनके लिए आपकी न्यूनतम आयु 17 वर्ष होनी जरूरी है। और ये जो डेट कैलकुलेशन हो रही है ये पहली अगस्त 2020 से होगी और इसकी अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। आप किसी भी उम्र के हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और आईटीआई कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि आपको इस एग्जाम के रिलेटेड कोई भी अगर चीज़ आपको पूछना है कि क्या पूछेगा इसमें, कैसे कैसा एग्जाम का फॉर्मेट होगा, क्या-क्या उसमें एग्जाम में आएगा, ठीक है, अगर कोई, कोई भी अगर इसके सिलेबस में किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपको डाउट होती है, अगर उसके उससे रिलेटेड अगर आपको कोई वीडियो चाहिए, किसी स्पेशल सब्जेक्ट के रिलेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल पर कमेंट कर सकते हैं। कमेंट करके हम मुझे बता सकते हैं कि आपको किस सब्जेक्ट पर वीडियो चाहिए। अगर आपको तैयारी करने में कहीं पे भी प्रॉब्लम हो रही है तो मुझसे एक बार कमेंट करके उसमें बताइए, ताकि मैं ये जान पाऊं कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए। Thank you for watching this video.